दोस्तों, मैं रामलखन मीणा और मेरे YouTube channel Harshit Meena blog पे आप लोगों का फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे बर्न के बारे में। तो इसमें हम जानेंगे बर्न की डेफिनेशन जानेंगे और उसकी क्लासिफिकेशन जानेंगे, टाइप ऑफ बर्न जानेंगे और method of estimation of total burn surface area. जो टोटल बर्न सरफेस एरिया तो उसको कैसे हम एस्टिमेट करें कि कितनी परसेंट जो बर्न है वो हुआ है पेशेंट को, और उसके management जानेंगे और लास्ट में उसका जो बर्न है उसकी वजह से होने वाले कॉम्प्लिकेशन के बारे में जानेंगे। अब हम जानेंगे डेफिनेशन ऑफ बर्न। तो ये रहेगी burn is a condition in which the damage to the skin and other part of the skin caused by extreme heat, contact with heated object and chemical radiation is known as burn. तो बर्न क्या होता है? स्किन का डैमेज हो जाना होता है और ये कंडीशन है स्किन का डैमेज हो जाना जिसमें स्किन का पूरी तरह से डैमेज हो जाती है। किसकी वजह से? एक्सट्रीम हीट की वजह से या फिर कोई भी हीटेड ऑब्जेक्ट है उसके कांटेक्ट में आने से या केमिकल रेडिएशन की वजह से जो स्किन में बर्न हुआ है तो उसी को हम कहेंगे बर्न। तो अब हम जानेंगे टाइप ऑफ बर्न इंजरी। तो ये अलग-अलग प्रकार की रहेगी। पहली रहेगी chemical burn, thermal burn, cold burn, electrical burn, radiation burn या फ्रिक्शन बर्न। जानेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ बर्न। तो ये दो प्रकार से हम इसको क्लासिफाइड कर सकते हैं। एक तो रहेगा बॉडी सरफेस एरिया इंजरी, जो बॉडी सरफेस है वो कितना इंजर्ड हुआ है तो उस आधार पे इसको हम क्लासिफाइड करेंगे। दूसरा रहेगा डेप्थ ऑफ इंजरी, जो इंजरी की डेप्थ है, गहराई है, वो कितनी है उस आधार पे बर्न को हम क्लासिफाइड करेंगे। तो सबसे पहले जानेंगे बॉडी सरफेस एरिया के आधार पर। तो बॉडी सरफेस इंजरी के आधार पर ये रहेगा फ़र्स्ट डिग्री बर्न। तो इसमें क्या होगा, माइल्ड बर्न रहेगा, तो ये ऊपर ऊपर रहेगा सुपरफिशियली, और इसमें पेशेंट को पेन होगा और जो स्किन है वो रेडनेस आ जाएगा वहाँ पे, और जो आउटर लेयर है एपिडर्मिस वो रेड हो जाएगी स्किन की। सेकेंड डिग्री बर्न, तो इसमें क्या रहेगा, ये पार्शियल थिकनेस बर्न रहेगा, मतलब इसमें थोड़ा अंदर गहराई तक बर्न रहेगा पेशेंट को, और इसका जो अफेक्ट रहेगा वो एपिडर्मिस और डर्मिस दोनों जो स्किन की लेयर है वहाँ तक रहेगा। और इसमें क्या होगा, स्किन में रेडनेस आ जाएगी और स्वेलिंग आ जाएगी और ब्लिस्टर बन जाएंगे। थर्ड डिग्री burns, तो इसमें क्या होगा, ये जो एपिडर्मिस और डर्मिस है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है और सबक्यूटेनियस टिश्यू है तो वहाँ तक इसमें बर्न हो जाता है, और जो बर्न साइट है वो वाइट कलर की या चेयर्ड कलर की दिखाई देगी। फोर्थ डिग्री बर्न, तो इसमें ज़्यादा डैमेज होता है और जो डर्मिस, एपिडर्मिस, सबक्यूटेनियस और मसल्स और बोन भी इसमें बर्न हो जाती है।
और जहाँ पे बर्न हुआ है वहाँ पर उस एरिया पर जो सेंसेशन है वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि जो नर्व की एंडिंग पॉइंट है वो जल जल जाते हैं, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जिससे पेशेंट को या जो भी मरीज़ है उसको सेंसेशन नहीं होगा, वहाँ पे उसको पेन नहीं होगा। डेप्थ ऑफ इंजरी के आधार पर ये रहेंगे सुपरफिशियल पार्शियल थिकनेस बर्न। इसको हम फ़र्स्ट डिग्री बर्न भी मान सकते हैं, क्योंकि इसमें स्किन की जो ऊपर की एपिडर्मिस लेयर होती है वही बर्न होती है। फुल पार्शियल थिकनेस बर्न, इसको हम सेकेंड डिग्री बर्न बोल सकते हैं। और इसमें स्किन की जो टॉप टू लेयर रहती है एपिडर्मिस डर्मिस, तो उसमें बर्न हो जाता है, पार्शियली थिकनेस बर्न हो जाता है। और यदि ये कंटिन्यू रहा तो ये थर्ड डिग्री में चेंज हो जाएगा, फुल थिकनेस बर्न में कन्वर्ट हो जाएगा। डीप पार्शियल थिकनेस बर्न, ये जो बर्न होता है ये बॉडी की जो टिश्यू है उसमें बर्न हो जाता है और स्किन के साथ साथ में जो अंदर की जो टिश्यू है वो भी अफेक्टेड हो जाते हैं और ये लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन हो सकती है और ये माइल्ड से मॉडरेट और severe life threatening condition cause करता है। अब हम जानेंगे method of estimation of total burn surface area, किस प्रकार से हम पता लगाएंगे कि पेशेंट कितने परसेंट जल गया है या बर्न हुआ है। तो इसमें पता लगाने के लिए इसके लिए तीन नियम हैं, ruleofnine और दूसरा रहेगा लुंड ब्रोडर क्लासिफिकेशन और तीसरा रहेगा पाल्म मेथड। तो पहला है ruleofnine. तो इसमें हम क्या करेंगे, पेशेंट को अलग-अलग परसेंट में बांटा गया है, उसकी बॉडी को अलग-अलग परसेंट में बांटा गया है, तो उसको कैलकुलेट करके पेशेंट कितना बर्न हुआ है उसका पता लगा सकते हैं। तो ruleofnine में जो पेशेंट का हेड है उसको 9% देंगे, चेस्ट को 9% देंगे, एब्डोमेन एरिया को 9% देंगे और दोनों जो हैंड है उनको भी नाइन नाइन परसेंट देंगे और जो उसके पैर है उनको नाइन नाइन परसेंट देंगे। तो इस प्रकार हम कैलकुलेट करेंगे और जो ग्रोइन एरिया है उसको 1% देंगे। तो इनको कैलकुलेट करेंगे तो ये पूरा 100% बर्न एरिया हो जाएगा। तो पेशेंट का जो एरिया जितना बर्न हुआ है तो इस आधार पे हम कैलकुलेट करके लग, पता लगा सकते हैं कि जो पेशेंट है वो कितना परसेंट बर्न हुआ है। दूसरा है लुंड ब्रोडर मेथड। तो इसमें हम क्या करते हैं, ये तो था अभी जो अडल्ट पेशेंट थे, बड़े पेशेंट थे, ruleofnine, तो उसके आधार पे हम जो बर्न हुआ है उसका कितना परसेंट बर्न हुआ है तो उसका पता लगा सकते थे। लेकिन अगर छोटे बच्चे हैं तो उनमें ये नियम काम नहीं करेगा, तो उसके लिए ये लुंड ब्रोडर मेथड है, उसके आधार पर हम बर्न परसेंटेज निकालेंगे। तो इसमें 0 से 1 साल तक है, तो उसमें हम जो परसेंट है तो यहाँ पे ये टेबल दे रखी है, उस आधार पे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर 0 एक साल, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल और अडल्ट। तो उन बच्चों का जो हेड है और उनकी जो थाई है और उनका लेग है तो इनका जो परसेंटेज है वो अलग अलग निकलेगा। तो इस टेबल के आधार पे हम उसका जो बर्न परसेंटेज है वो पता लगा सकते हैं। अब है पाम मेथड। तो इसमें हम क्या करेंगे, हमारी जो ये पाम है उसको उंगलियों को छोड़ के तो इसको हम वन परसेंट मान के चलेंगे। तो इस आधार पे हम जितना उसका एरिया पेशेंट का बर्न हुआ है तो इस पाम से हम कैलकुलेट करके और पता लगा सकते हैं कि कितने परसेंट जो पेशेंट है वो बर्न हुआ है। अब हम जानेंगे ट्रीटमेंट। पेशेंट जो बर्न हुआ है तो उसका हम ट्रीटमेंट क्या क्या करेंगे। तो इसमें रहेगा medical management, surgical management, pharmacological management और nursing management. सबसे पहले जानेंगे हम मेडिकल management. तो इसमें हम क्या करेंगे, जहाँ पर बर्न हुआ है पेशेंट वहाँ पे हम फर्स्ट एड देंगे। दूसरा करेंगे airway breathing and circulation, A B C, A for airway, B for breathing, C for circulation. तो इसमें सबसे पहले पेशेंट का एयरवे चेक करेंगे, दूसरा पेशेंट ब्रीथ कर रहा है कि नहीं कर रहा वो देखेंगे, और थर्ड देखेंगे सर्कुलेशन, पेशेंट में सर्कुलेशन चल रहा है या नहीं। इसके लिए हम ईटी ट्यूब डाल सकते हैं और पेशेंट को हम वेंटिलेट कर सकते हैं। अगला रहेगा आईवी फ्लूइड थेरेपी। पेशेंट को हम आईवी फ्लूइड देंगे, उसमें हम पेशेंट को फ्लूइड चढ़ाएंगे ताकि पेशेंट का जो बॉडी फ्लूइड कम हुआ है तो उसकी पूर्ति हो सके। रहेगा वुंड क्लीनिंग, जहाँ पर बर्न हुआ है तो उसका जो वुंड बना है तो उसको हम क्लीन करके और dressing करेंगे। अब है सर्जिकल management. तो सर्जिकल management में हम क्या करेंगे, यदि स्किन ख़राब हो गई है पेशेंट की बर्न की वजह से तो स्किन ग्राफ्टिंग करेंगे। ज़्यादा ख़राब हो गई या चेहरे पे बर्न है तो वहाँ पे हम प्लास्टिक सर्जरी कर सकते हैं। और ज़्यादा ही ख़राब हो गया है या पैर हाथ ज़्यादा जल गया तो उसका हम एम्पुटेशन कर सकते हैं या रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी कर सकते हैं। फार्माकोलॉजिकल management में हम टेबलेट देंगे एंटीबायोटिक अमोक्सिक्लेव छः सौ पच्चीस एम जी, आई वी फ्लूइड देंगे आर एल एक हज़ार एम एल, दो बोतल लगाएंगे, टेबलेट डायनापार देंगे पेन कम करने के लिए, टेबलेट डायनापार देंगे हंड्रेड एम जी, टेबलेट जेंटामाइसिन देंगे और dressing करने के लिए ऑइंटमेंट का यूज करेंगे सिल्वर सुपर डाइजीन। अब हम जानेंगे कॉम्प्लिकेशन, बर्न की वजह से क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। पेशेंट में इन्फेक्शन हो सकता है, लो ब्लड वॉल्यूम की वजह से हाइपोवोलेमिया हो सकता है और बॉडी टेम्परेचर कम हो सकता है। दूसरा रहेगा ब्रीथिंग प्रॉब्लम रहेगा मरीज को और उसको स्कारिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, स्कार बन सकता है जहाँ पे वो बर्न हुआ है।